हमारा अगला विषय है चैप्टर गूँगे। अब इसमें पाठ परिचय देखिए। गूँगे कहानी में एक गूँगे किशोर के माध्यम से शोषित पीड़ित मानव की अवस्था का चित्रण किया गया। ऐसे विकलांगों के प्रति व्याप्त संवेदनहीनता को रेखांकित किया गया। ऐसे व्यक्तियों को जो देखते सुनते हुए भी प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करते, गूँगे और बहरे कहा गया। इसलिए कहानी का शीर्षक गूँगे पूर्णतः सार्थक है। अब देखिए, इस कहानी के माध्यम से उन्हें भी गूँगे कहा गया है, ऐसे व्यक्तियों को जो देखते सुनते हुए भी प्रतिक्रिया नहीं देते या चुप रहते हैं, तो उन्हें भी गूँगे बहरे ही कहा गया है। तो इसमें सीधे हम प्रश्न उत्तरों पर चलेंगे। चमेली को गूँगे ने अपने बारे में क्या क्या बताया और कैसे? चमेली को गूँगे ने अपने बारे में बताया कि उसकी माँ उसके पिता के मरने के बाद उसे छोड़कर चली गई थी। उसके रिश्तेदारों ने उसे पाला था। वह उनके पास से भाग आया क्योंकि वे उसके बहुत, वे उसे बहुत मारते थे। उसने बहुत जगहों पर काम करके कमाया, लेकिन कभी किसी के आगे भीख नहीं मांगी। किसी ने बचपन में मुँह की सफ़ाई करते हुए उसकी काख काट दी थी, जिसके कारण वह गूँगा हो गया। उसने यह सब चमेली को हाथों के संकेतों के माध्यम से बताया। गूँगे ने बताया, जो यहाँ पे गूँगा पात्र है, कि उसके ने गूँगा होते हुए भी कभी किसी के सामने भीख नहीं मांगी और ये सब कुछ उसने अपने हाथों के माध्यम से उसे समझाया। प्रश्न दो में देखिए, गूँगे की कर्कश काएँ काएँ और अस्फुट ध्वनियों को सुनकर चमेली ने पहली बार क्या अनुभव किया? जब गूँगा अपनी बातें बता रहा था तो उसके गले से कर्कश की आवाजें आ रही थी, तो उसने क्या अनुभव किया और क्या पता चला? गूँगे की कर्कश काएँ काएँ और अस्फुट ध्वनियों को सुनकर चमेली ने पहली बार अनुभव किया कि यदि मनुष्य के गले के अंदर काकल जरा सा भी ठीक न हो तो मनुष्य का अस्तित्व ही नहीं रहता है। उसके लिए यह यातना के समान है। वह कितना प्रयास करे अपने दिल की बात किसी को नहीं बता पाता है। प्रश्न तीन में देखिए, गूँगे ने अपना स्वाभिमान होने का परिचय दिया है, स्वाभिमानी होने का। तो वो परिचय किस प्रकार दिया? गूँगे ने संकेत के माध्यम से बताया, वह स्वाभिमानी है। उसने अपने सीने पर हाथ रखकर संकेत दिया कि उसने आज तक किसी के सम्मुख हाथ नहीं फैलाया है। उसने कभी भीख नहीं मांगी है। उसने अपनी भुजाओं को दिखाया और संकेत किया कि उसने मेहनत करके खाया है। उसने पेट बजाकर यह भी बताया कि उसने यह सब पेट के लिए किया है। प्रश्न चार में देखिए कि मनुष्य की करुणा की भावना उसके भीतर गूँगे की पन की प्रतिछाया है। कहानी के इस कथन में वर्तमान सामाजिक परिवेश के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए। अब इसमें देखिए कि गूँगे सभी जो आज के दिन जवाब नहीं देते हैं तो लेखक उन्हें भी गूँगा बहरा कहता है। संवेदनशीलता मनुष्य का स्वाभाविक गुण है। इसी के प्रभाव के कारण मनुष्यों में दूसरे के प्रति करुणा और प्रेम का भाव उत्पन्न होता है। आज के समय में मनुष्य ने अपनी संवेदनशीलता के प्रति आँखें बंद कर ली हैं। वह भावना उसके मन में रहती है, अवश्य परंतु मूक अवस्था में। यदि कभी वह उसके मन में, मन से बाहर भी आ जाए तो व्यवहार में उसे ला नहीं पाता है। इसलिए कवि ने कहा है कि मनुष्य की करुणा की भावना उसके भीतर गूंगेपन की प्रतिछाया के रूप में विद्यमान है। नाली का कीड़ा एक छत उठकर सिर पर रख दी, फिर भी मन नहीं भरा। चमेली ने यह कथन किस संदर्भ में कहा और उनसे उसे किस भाव पर पता चलता है? चमेली ने वाक्य कहा था, ये शब्द कहे थे। तो देखिए चमेली ने बातें क्यों कही थी। चमेली ने दया करके गूँगे को अपने पास रख लिया था। वह उसके छोटे मोटे काम करता था। गूँगे का स्वभाव था कि वह कुछ समय के लिए चला जाता था और फिर वापस आ जाता था। एक दिन जब गूँगा पुण्य बिना बताए भाग गया, तब वह कथन कहती है, उसे लगता है कि गूँगा नाली के कीड़े के समान है। उसे जितना भी बेहतर जीवन दे दो, मगर वह गंदगी को पसंद करेगा। चमेली के इस कथन से पता चलता है कि वह गूँगे जैसे लोगों के प्रति क्या सोच रखती है। वह उसे कीड़े के समान समझती है। उसे लगता है गूँगे को अपने पास रखकर उसने एहसान किया है, अतः वह जो चाहेगी गूँगे को कह सकती है और उसके साथ कर सकती है।
चमेली एक पात्र है जो इसमें गूँगे को अपने घर में नौकरी पे रखती है और उसको खाना पीना देती है। अब इस प्रश्न छह में देखिए, यदि बसंता गूँगा होता तो आपकी दृष्टि में चमेली का व्यवहार उसके प्रति कैसा होता? यहाँ पे जो बसंता है वो चमेली का लड़का है। तो इसमें लेखक ने बड़ा ही अच्छा प्रश्न किया कि बसंता अगर गूँगा हो जाता चमेली का लड़का तो फिर उसका व्यवहार गूँगे के प्रति क्या होता? यदि बसंता गूँगा होता तो हमारी दृष्टि में चमेली का व्यवहार इसके इसके विपरीत होता। वह बसंते को मूक बगीरों के विद्यालय में पढ़ाती, उसे लोगों की मार खाने के लिए गली में नहीं छोड़ देती, उसे सक्षम बनाती, ऐसे उपाय ढूंढती जिससे उसका बच्चा अन्य बच्चों के साथ घल घुल मिलकर रहता। लोगों द्वारा उसके बच्चों की दया दृष्टि, दया की दृष्टि से नहीं देखे, देखना जाता, दृष्टि से नहीं देखा जाता। प्रश्न सात में देखिए, उसकी आँखों में पानी भरा था, जैसे उनमें एक शिकायत थी, पक्षपात के प्रति तिरस्कार था। गूँगे ने यहाँ पे, गूँगे की यहाँ पे शिकायत है, तो उसकी आँखों में पानी है, वो चमेली से किसी न्याय की आशा कर रहा है। अब देखिए चमेली का व्यवहार कैसा था। गूँगा चमेली को माँ के समान समझने लगा था। आरंभ में चमेली में उसे करुणामयी माँ का रूप दिखाई दिया था। धीरे धीरे चमेली के साथ रहते हुए उसे एहसास होने लगा था उसके था कि उसके लिए कुछ नहीं है। जब चमेली ने बेटे बसंता ने उसे चोरी का झूठा इल्जाम लगाया तो उससे यह सहा नहीं गया, गया। उसे उम्मीद थी कि चमेली उसका पक्ष लेगी। इसके विपरीत चमेली ने गूँगे के स्थान पर अपने बेटे का पक्ष लिया। गूँगे को यह बात बुरी लगी। चमेली के इस व्यवहार ने उसे दुखी नहीं किया, बल्कि उसकी आँखों में पानी भर भी भर दिया। उसकी आँखों में चमेली ने पक्षपातपूर्ण व्यवहार की शिकायत पढ़ ली थी। वह चमेली के पक्षपात भरे व्यवहार से आद था और इसके लिए उसमें तिरस्कार भी था। इसमें देखिए बड़ा ही अच्छा प्रश्न किया गया कि गूँगा दया या सहानुभूति नहीं, अधिकार चाहता है। ये इस पाठ के माध्यम से आपको सिद्ध करने। गूँगे ने यह बात कई बार स्वयं संकेत के माध्यम से कही थी कि वह दया या सहानुभूति नहीं, अधिकार चाहता है। अधिकार अपनत्व से उपजता है। चमेली उसे दया करके अपने पास रख लेती है, लेकिन गूँगा उसे अपनत्व समझता है, वह उससे अधिकार चाहता है। जब चमेली बसंता का पक्ष लेती है तो उसकी अधिकार भावना आहत होती है। चमेली के पक्षपातपूर्ण व्यवहार के प्रति तिरस्कार गूँगे की आँखों में स्पष्ट दिखाई दे जाता है। वह केवल अधिकार चाहता है, अधिकार ही है जो उसे प्रेम, मान, सम्मान तथा समानता का भाव देता है। दया या सहानुभूति उसे यह सब नहीं देती है, अतः वह दया या सहानुभूति से दूर भागता है। अब देखिए, गूँगे कहानी पढ़कर आपके मन में कौन से भाव उत्पन्न होते हैं और क्यों? इसका आंसर आप देखिए कैसे देंगे। गूँगे कहानी पढ़कर मेरे मन में गूँगे के प्रति सहानुभूति के भाव उत्पन्न होते हैं। मेरे अनुसार वह सहानुभूति का पात्र नहीं है, वह सम्मान का पात्र है। यदि उसे सही लोग मिलते और सही दिशा निर्देश मिलता तो वह हमारी तरह जीवन जी पाता। उसके जीवन में व्याप्त लोगों का व्यवहार उसे सहानुभूति का पात्र बना देता है। गूँगे की लड़ाई लोगों से नहीं अपितु समाज से है, जो उसे समानता का अधिकार नहीं देते। उसकी कमी उसे सहानुभूति का पात्र बना देती है। उसके साथ कहानी में जो जो होता है उसके उसे पढ़कर मन में सहानुभूति फूट पड़ती है। अब प्रश्न दस में देखिए, गूँगे में ममता है, अनुभूति है और मनुष्यता। कहानी पे या आपके आधार पर आपको इसकी विवेचना करनी है। गूँगे में ममता है, यही कारण है कि चमेली से प्यार करता है, उस पर गुस्सा करता है, लेकिन उसका प्रतिकार नहीं करता। उसमें अनुभूति है, वह सब समझता है, वह कुछ सुन नहीं सकता है, लेकिन मनुष्य की व्यवहारिक चेष्टाओं को समझ लेता है तथा मन के भावों को पढ़ सकता है। उसमें मनुष्यता है, इसी कारण वह चमेली को, चमेली के पुत्र बसंता को मारता नहीं है, अपना हाथ रोक लेता है। यह उसकी मनुष्यता की पहचान है। इसमें लेखक ने जो कहानी का शीर्षक रखा है गूँगे, जबकि कहानी में एक गूँगा पात्र है। इसके माध्यम से लेखक ने सामाजिक किस प्रवृत्ति की ओर संकेत किया। लेखक के अनुसार आज का समाज अन्यायपूर्ण के प्रति गूँगा या उपेक्षित रहता है। समाज में अपंग लोगों को पर विभिन्न प्रकार के अत्याचार होते हैं, लेकिन लोग चुपचाप देखते रहते हैं। वे उनके प्रति सहानुभूति रखते हैं, लेकिन जब कुछ करने का मौका आता है तो स्वयं शोषण करने वाले बन जाते हैं। उनमें न संवेदनाएँ रहती हैं, न मानवता। बस दर्शक बनकर अत्याचार देखते रहते हैं। उन्हें इनके प्रति अपने दायित्व दिखाई नहीं देते। किसी मनुष्य में यदि संवेदना या मानवता आ भी सक आ भी जाए तो क्षणिक होती हैं। अतः लेखक ने गूँगे बोलकर समाज में व्याप्त ऐसे लोगों की ओर संकेत किया है।
इसमें सह प्रसंग व्याख्या करने के लिए कहा गया है, ये प्रश्न बारह में, ये फिर आपको व्याख्या वाले चैप्टर में समझाई जाएँगी। इसमें देखिए कि इसमें आशय स्पष्ट करना है प्रश्न तेरह में। कैसी यातना है? वह अपने हृदय को उगल देना चाहता है, किंतु उगल नहीं पाता। इसमें क ख दो आशय स्पष्ट करने के लिए हमसे कहा गया है। पहले में आपको क्या करना है और ख में क्या करना है, देखिए। चमेली सोचती है, गूँगे के लिए है कितना कष्ट से भरा है। ऐसी स्थिति उसके लिए यातना के समान है। वह अपने हृदय में विद्यमान हर बात को बता देना चाहती है, लेकिन कह नहीं पाती। उसके पास आवाज़ नहीं है, वह उसके पास हृदय के अंदर ही रह जाती है। चमेली ख में लिखेंगे, चमेली गूँगे से प्रश्न का उत्तर मांगती है, लेकिन वह कुछ नहीं बोलता है। चमेली उसकी स्थिति मंदिर में रखे देवता की मूर्ति के समान मानती है। वह मूर्ति के आगे मनुष्य के सुख दुख सब कहता है, लेकिन वहाँ से कोई उत्तर नहीं मिलता। बस यही स्थिति उसके साथ भी है। गूँगे को कुछ कहो, वह कुछ नहीं कहता, क्योंकि उसे कुछ सुनाई नहीं देता। अब देखिए, ये प्रश्न चौदह में कुछ कहा गया। इशारे गजब के करता है, इशारे बहुत अच्छे करता है। सड़ से एक चिमटा उसकी पीठ पर जड़ दिया, अचानक से उसकी पीठ पर एक चिमटा मार दिया। पत्ते चाटने की आदत पड़ गई है, जूठा खाने की आदत पड़ गई। ये सब चीजें हैं। ये चैप्टर आपका खत्म होता है। धन्यवाद।